है दबा दीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नए वीडियोस की सूचना मिलती रहे। आगे बढ़ते हैं और मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा फ्रेंड्स की आज मैं जो स्टॉक लेके आया हूँ या जो कंपनी है वो माइक्रो कैप कंपनी है और स्टॉक प्राइस जो है उसका बहुत ही कम है, मतलब penny स्टॉक है। और आश्चर्य भी होगा आपको कि पहली दफ़ा ऐसे penny स्टॉक के बारे में हमारे चैनल पे बात हो रही है और मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ। लेकिन मुझे लगता है कि ये फार्मास्यूटिकल, फार्मा से रिलेटेड सेक्टर है की कंपनी है, तो भविष्य अब देखिए चार पाँच सालों से फार्मा का जो हाल है आपने देखा ही है। अगर आप शेयर मार्केट में थोड़ी सी भी जानकारी रखते हैं तो चाहे सन फार्मा हो, लुपिन हो, जितनी दिग्गज कंपनियां हैं सब पे मार पड़ी हुई है। तो ये फार्मा का एक छोटा सा स्टॉक है, छोटी सी कंपनी है, तो हम जानेंगे इसके बारे में और लेना या लेना नहीं लेना है वो हम बाद में देखेंगे। तो पहले हम चलते हैं, विजिट करते हैं, पहले वेबसाइट पे देखते हैं कि इसके कितने प्रोडक्ट्स हैं और क्या-क्या करती है। देखिए अगर आप penny stocks में रुचि रख सकते हैं तो आगे आप बढ़ सकते हैं और अगर आपको नहीं पसंद है तो आप यहीं पे वीडियो छोड़ भी सकते हैं। तो ये रहा देखिए syncom formulations, formulations, packaging materials, raw materials, merchant exports, dry fruits का भी, सर्जिकल्स। और ये देखिए टोटल जो प्रोडक्ट्स हैं इनके 591 हैं। ये 591 इनके प्रोडक्ट्स हैं जिसमें से इंक्लूडिंग टेबलेट्स हैं 263 प्रकार के, ऑइंटमेंट हैं 31 प्रकार के, लिक्विड ओरल जो हम लिक्विड दवा ववा लेते हैं 86 प्रकार के, कैप्सूल्स है 71 प्रकार के, इंजेक्शन है 140, पैकेजिंग वेरिएंट्स। तो ये जो कंपनी क्या करती है, ये बनाती है, फॉर्मुलेशन भी करती है और प्लस ये एक्सपोर्ट, ये सारे अपने प्रोडक्ट्स को दवाएं वगैरह मेडिसिन जो भी एक्सपोर्ट भी करती है। और आप लोग भी चाहें तो इसकी वेबसाइट पे विज़िट कर सकते हैं, क्योंकि आज मैं जो बता रहा हूँ तो बहुत ही छो, छोटा स्टॉक है, प्राइस है इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए 52 वीक लो, मतलब एक साल का जो इसने लो मारा था इकहत्तर पैसे का और 52 वीक हाई था एक रुपये तिरपन पैसे का। और छः महीने का जो रिटर्न है 19%, मतलब उन्नीस साढ़े उन्नीस परसेंट करीब है। एक साल में इसने अठारह साढ़े अठारह परसेंट करीब रिटर्न दिया है, पॉजिटिव रिटर्न है। और मैं बता दूं कि ये रिटर्न तो शायद म्यूचुअल फंड्स ही दे पाते होंगे और म्यूचुअल फंड से भी ज़्यादा यहाँ पे रिटर्न है। और माइक्रो कैप कंपनी है देखिए 88 करोड़ की, और पी रेशियो देखिए 8.07 का है। ईपीएस अर्निंग पर शेयर चौदह पैसे, सॉरी 0.14 मतलब चौदह पैसे। प्राइस टू बुक है 0.68 का, डिलीवरेबल है 70.94%, सत्तर परसेंट के आसपास से डिलीवरेबल है।
और ये देखिए syncom formulation B S C पे 3 अप्रैल 2019 को इसका जो भाव ट्रेड हो रहा है एक रुपये ग्यारह पैसे पे, और यहाँ पे दो पैसे की डाउन साइड दिखा रहा है। अब सावधानी बरतते हुए मैं आगे बढ़ रहा हूँ। ये देखिए सेक्टर है pharmaceuticals, और ऐसे stocks के बारे में बताना भी बड़ा बड़ी बहुत ही सावधानी का काम है। देखिए हम यहाँ पे एक महीने के चार्ट पे हैं, एक रुपये पच्चीस पैसे का हाई था, फिर यहाँ से ये ऐसे चला इस पैटर्न से यहाँ पे लो आया एक रुपये का। तो इसमें क्या करना चाहिए, वर्तमान जो स्थिति है 67% बाई लोग कह रहे हैं खरीद लीजिए, 11% सेल, 22% होल्ड। और इंडस्ट्री पी ट्वेंटी नाइन की है, फेस वैल्यू एक की है, और डिविडेंड, डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, मतलब डिविडेंड क्या पे करता है, मतलब डिविडेंड भी इतना छोटा प्राइस का स्टॉक पे करता है तो और अच्छी बात है, ज़बरदस्त। अब देखिए हम यहाँ पे कंसोलिडेटेड नहीं स्टैंड अलोन के पहले हम देखेंगे रिजल्ट्स, स्टैंड अलोन के ही देखते हैं। मार्च 18 में जो नेट सेल्स थी उनतालीस करोड़ की थी, जून में 32 करोड़, सितंबर में 44 करोड़ और दिसंबर में 47 करोड़ की। तो यहाँ से यहाँ सितंबर 18 सितंबर दिसंबर 18 के क्वार्टर में यहाँ पे बढ़ा था, और मुझे लगता है कि चारों क्वार्टर में दिसंबर 18 में यहाँ पे नेट सेल्स ज़बरदस्त है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी देखिए यहाँ पे मार्च 18 में 2 करोड़ और जून में 1 करोड़ 70 लाख और सितंबर में 3 करोड़ बासठ लाख, सितंबर 18 में, दिसंबर 18 में 3 करोड़ बासठ लाख अगेन। नेट प्रॉफिट देखिए एग्जैक्ट मार्च 18 में जो पौने दो करोड़ था करीब करीब, जून 18 में 2 करोड़ 5 लाख के आसपास और सितंबर 18 में 3 करोड़ 2 लाख और दिसंबर 18 में भी नेट प्रॉफिट है 3 करोड़ बयासी लाख। और टोटल जो इनका कर्जा है 12 करोड़ 45 लाख है पे। तो चलिए कोई बात नहीं, जिस हिसाब से इनकी ने-, नेट प्रॉफिट है वो एक के रेशियो से इनका नीचे ही है, तो ठीक है, कर्जा हम अवॉइड कर सकते हैं। अब फार्मा से रिलेटेड कंपनी है, 17 में इसने 2 पैसे पर शेयर के हिसाब से डिविडेंड पे किया था, तो 18 में अभी तक तो नहीं दिया, नहीं तो अपडेट होता या फिर देख लेंगे आगे भी। अपनी syncom formulation एट्टी सेवेंथ अपनी इंडस्ट्री में नंबर पे है और शेयर होल्डिंग में हम देख रहे हैं कि इसके पास 38.98% की शेयर होल्डिंग है और कोई चेंजेस नहीं है सितंबर 18 से दिसंबर 18 के क्वार्टर में, और गिरवी शेयर एक भी नहीं, ये बहुत ही अच्छी बात है। F I S zero, mutual funds zero, individuals जो हैं 54.61 के करीब हैं जो ख़रीदार हैं, खुदरा ग्राहक।
और देखिए फाइनेंशियल ट्रेंड पॉजिटिव है और स्कोर है आठ, है ना। तो अब 10 सालों का रिटर्न हम देखते हैं। 10 सालों में देखिए इसने एक सौ पैंसठ परसेंट का रिटर्न दिया है। पाँच सालों में नेगेटिव है सेवेंटी नाइन, फोर सालों फोर इयर्स में सेवेंटी सिक्स परसेंट का नेगेटिव है, तीन सालों में फिफ्टी एट परसेंट का नेगेटिव है, दो सालों में जिन्होंने पैसे लगाए हैं उसका फोर्टी थ्री परसेंट का लॉस है। एक साल से पच्चीस परसेंट की अपसाइड है। ईयर टिल डेट जनवरी से इक्कीस परसेंट का बेहतरीन रिटर्न है, छः महीने में इक्कीस परसेंट का रिटर्न है और तीन महीने में भी इक्कीस परसेंट, वन मंथ में पाँच करीब साढ़े पाँच परसेंट के आसपास रिटर्न है, वन वीक में भी पौने तीन परसेंट के करीब रिटर्न है और वन डे में यहाँ पे ज़ीरो समथिंग नेगेटिव है, zero point eight eight percent के। अब फ्रेंड्स ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? अब चूंकि penny stock का कभी मैं रिकमेंडेशन ना दिया हूँ ना देता हूँ क्या करना चाहिए, परंतु कुछ ऐसे भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं जो इस चीज़ पे बिलीव करते हैं और उनका बजट भी चूंकि कम होता है, उनको बड़ा अच्छा लगता है लेना। जैसे मेरे कुछ पर्सनल फ्रेंड्स भी हैं और उन्होंने बड़े छोटे-छोटे कंपनियों के, छोटी-छोटी माइक्रो कैप कंपनियों के छोटे-छोटे stocks ले रखे हैं कुछ-कुछ क्वांटिटी में। उनका शौक़ है कि चलो हम जहाँ हज़ार दो हज़ार शेयर्स ले लिए, लेकिन मुझे लगता है कि जो ये जो कंपनी है एक रुपये के नीचे अगर आपको कभी मिलती है तो कुछ stocks ले लेने चाहिए। और ये मैं एक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ये कोई मैं फाइनल डिसीज़न नहीं कह रहा कि आपको लेना ही चाहिए। क्योंकि फार्मा से रिलेटेड कंपनी हो सकता है कि फार्मा का जो सेक्टर है आने वाले समय में इसके अच्छे दिन आ जाएं, तो सारे पूरा सेक्टर ही जब चलेगा तो इसमें भी अच्छा रिटर्न मिल सकता है। और हो सकता है कि भविष्य में कंपनी का यही जो इसके प्रोडक्ट्स हैं अच्छी डिमांड रहे या इसका व्यापार और बढ़ जाए, एक्सपेंशन हो जाए। तो जिस हिसाब से अभी जो माई इस penny stock के जो फंडामेंटल्स थे उस हिसाब से बहुत बुरे तो नहीं कहे कहे जा सकते थे। जिन कभी कभी होता है कि आप बहुत कर्जा होता है बहुत कंपनियों में, ऐसा भी इसमें नहीं है। फाइनेंशियल ट्रेंड भी पॉजिटिव में, रिटर्न भी इसने एक साल में अच्छा ही दिया है, है ना, और रिजल्ट्स भी ठीक ठाक रहा, नेट प्रॉफिट में भी कंपनी थी एक साल के अंदर जो हमने देखा क्वार्टर के। तो दोस्तों ये एक penny stock मैं <laughs> अपने चैनल में बताया हूँ, तो आप लोगों को आश्चर्य ना हो। मैंने मुझे लगा इसलिए मैंने आपसे डिस, डिस्कस कर लिया। बाकी लेना ना लेना और किस रेट पे लेना है वो आपकी अपनी रिसर्च भी हो सकती है, क्योंकि मार्केट का कुछ भी पता नहीं रहता, stocks का कोई भी पता नहीं रहता। अब बहुत फंडामेंटल जो कंपनियां स्ट्रांग हो सकती हैं उनके बारे में तो हम सब कुछ देख के जान के बता सकते हैं, लेकिन ऐसे छोटी कंपनियों के बारे में थोड़ा सा बताना बड़ा असमंजस की स्थिति होती है। फिर भी बहुत बड़ा रिस्क इसमें नहीं लिया जा सकता, कुछ हज़ार दो हज़ार दस हज़ार तक का रिस्क लिया जा सकता है और शेयर्स इसके लिए जा सकते हैं। जब कभी आपको ये डाउन साइड में मिलता रहे गिरावट में तो आप लेते जाएं थोड़ा थोड़ा करके, बहुत ज़्यादा ना लें। और फिर से मैं एक छोटी सी और चीज़ बताना चाहूँगा, हो सकता है कुछ नए हमारे सब्सक्राइबर्स देख रहे हों ये वीडियो, कि देखिए कभी भी कभी भी अपना पूरा पैसा ना डालें शेयर मार्केट में, हमेशा कैश लेके बैठे रहें, अच्छे मौके हमेशा मिलते हैं। प्लस एक पर्टिकुलर अमाउंट डिसाइड कर लें कि हम, अगर आप एसआईपी करते हैं तो अच्छी गुड क्वालिटीज़ की कंपनी में तो, तो कोई दिक्कत नहीं है आपको। एसआईपी वाले तो चलो मान लीजिए नीचे जा रही मार्केट तो एवरेज हो जाता है, ऊपर जा रही तो प्रॉफिट होगा। लेकिन किसी एक पर्टिकुलर स्टॉक में ना डालें, पर्टिकुलर एक सेक्टर में ना डालें, है ना। दो चार पाँच दस ऐसे stocks रखें अलग अलग सेक्टर्स के, अलग अलग स्ट्रॉन्ग कंपनीज़ के, गुड क्वालिटीज़ कंपनीज़ के, जिसके अच्छे रिजल्ट्स हों, जिनके अच्छे रिटर्न्स हों। तो दोस्तों मैं यहीं पे अपना वीडियो वाइंड अप करना चाहूँगा और कोई भी स्टॉक लेने या बेचने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर मशवरा कर लें। हम सिर्फ एक जानकारी देते हैं कंपनी के बारे में और उसके फंडामेंटल के बारे में। Thanks for watching this video.